नमस्कार, स्वागत है आपका oneindia hindi में। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। शादी जिसको लेकर हर लड़की के अपने अपने सपने होते हैं। सजना संवरना, दुल्हन बनना, लहंगा लेना, हर लड़की सोचती है, उसके अपने अपने ख्वाब हैं। लेकिन अगर क्या हो कि कोई लड़की शादी तो नहीं करना चाहती है लेकिन दुल्हन बनना चाहती है। यह ऐसा सवाल है जिसको लेकर आप भी कहेंगे कि यह क्या बात हुई, अगर शादी नहीं करनी तो दुल्हन कैसे बन सकती है। लेकिन ऐसा ही एक मामला आपको बता रहे हैं, गुजरात से आया है। गुजरात के वडोदरा में एक लड़की है जो दरअसल शादी तो कर रही है लेकिन दूल्हा नहीं है। क्या है पूरा मामला, इस रिपोर्ट में देखिए। ये कहानी है गुजरात की रहने वाली क्षमा की, जो देश की पहली ऐसी दुल्हन बनने जा रही हैं जिनका कोई दूल्हा नहीं है। वो खुद से शादी करने वाली हैं। ग्यारह जून को क्षमा की शादी है, तैयारियां चल रही हैं। लहंगे से लेकर ज्वेलरी तक की शॉपिंग पूरी कर ली गई है। मतलब शादी पूरी शादी की तरह ही होगी, फुल रीति रिवाज के साथ। सात फेरे होंगे, सिंदूर होगा, बस दूल्हा नहीं होगा। इस शादी को सोलो शादी नाम दिया गया है।
मैंने लहंगा खरीदा, धोती खरीदा, कुर्ता खरीदा है मैंने, और साथ ही साथ मैंने शादी का जोड़ा खरीदा है जो कि लाल कलर का है। शादी की ज्वेलरी खरीदी है मैंने। रस्में सारी हिंदू मैरिज के हिसाब से होंगी, हल्दी मेहंदी और शादी होगी।
इस पूरे मामले को लेकर खुद क्षमा ने बताया है कि वे कभी शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन दुल्हन बनना उनका सपना था, इसलिए उन्होंने खुद से ही शादी करने का फैसला कर लिया। इसके बाद उन्होंने ऑनलाइन सर्च किया और जानने की कोशिश की कि क्या किसी देश की महिला ने खुद से शादी की है, लेकिन उन्हें ऐसा कोई नहीं मिला। क्षमा ने कहा कि वो देश में सोलो शादी करने वाली पहली लड़की होंगी और वो उदाहरण बनेंगी।
ये विचार मेरे दिमाग में बचपन से ही था। ये विचार को लेके मैं बहुत ही खुश थी, पर मैंने कभी सोचा नहीं था इसको हकीकत में पॉसिबल हो सकता है। अनटिल एंड अनलेस जब मैंने गूगल पे सर्च किया can I marry myself, तो मुझे सोलोगेमी के कंसेप्ट के बारे में पता चला। और जब मुझे सोलोगेमी के बारे में पता चला तो मैंने सोचा क्यों ना खुद से शादी किया जाए।
उनका कहना है कि खुद से शादी करना खुद के लिए बिना शर्त प्यार होने की प्रतिबद्धता है। यह आत्मस्वीकृति का काम है। लोग ऐसे किसी व्यक्ति से शादी करते हैं जिससे वे प्यार करते हैं। मैं खुद से प्यार करती हूं, इसलिए मैं खुद से शादी करने का फैसला कर रही हूं। खुद से शादी करना, इसके लिए भी एक शब्द है, सोलोगेमी। ये क्या है बताएं, लेकिन उससे पहले बता दें कि क्षमा की सोलो शादी के बारे में उनके घर वालों को पता है। क्षमा ने बताया है और खुद बताया है कि उनके माता पिता खुले विचारों के हैं और इस शादी के लिए आशीर्वाद भी दिया है।
आपको पेरेंट्स को कन्विंस करने में कितना पर कैसे कन्विंस हुए, क्योंकि पेरेंट्स को सुन के भी ऐसा लगा था ये क्या चीज़ है।
पेरेंट्स को कन्विंस करने में मुझे कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगा, because मैं बचपन से ऐसी अतरंगी चीज़ें करती हुई आई हूँ, तो उनको पता ही था मैं दुनिया समाज से थोड़ी अलग हूँ। जब पेरेंट्स को मैंने बताया, शौक हाँ वो ज़रूर हुए थे, पर बाद में उन्होंने मुझे एक ही चीज़ कही, जिसमें तुम्हारी खुशी है उसमें हमारी खुशी है।
वहीं शादी के वेन्यू की बात करें तो ये गोत्री के एक मंदिर में होगी। ग्यारह जून को शादी होनी है, जिसके बाद वो गोवा हनीमून के लिए चली जाएंगी। चलिए तो अब आपको बता ही देते हैं कि सोलोगेमी आखिर है क्या। तो सोलोगेमी का मतलब है खुद से शादी करना। खुद से शादी करने की वकालत विदेशों में काफी लोग करते हैं, इसके समर्थक भी हैं। इनका मानना होता है कि इससे खुद की अहमियत पता लगती है और बढ़ती भी है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए oneindia hindi के साथ।